गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का हमारा टॉपिक है भारत में विभिन्न राज्यों की वेशभूषा। यह एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, क्योंकि ये जब तक हम अपने देश की वेशभूषा, पारंपरिक वेशभूषा जो आज तक चली आ रही थी, जो हमारी परंपरा में हमें मिली है, हमारी संस्कृति को दर्शाती हैं, हमारी भौगोलिक परिस्थितियों को दर्शाती हैं, जब तक हमें इनके बारे में पता नहीं होगा, हम आगे फैशन डिज़ाइनिंग नहीं सीख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं भारत में विभिन्न राज्यों की वेशभूषा। जब हम भारत का नक्शा देखते हैं तो अपने सबसे पहले हम नक्शे के ऊपर जाते हैं तो नॉर्थ में उत्तरी, सबसे उत्तरी राज्य है जम्मू और कश्मीर। यह उत्तरी हिमालय की पहाड़ियों से घिरा हुआ है। इस राज्य को उसकी परंपरा, रिवाज और पोशाकों में काफ़ी मुस्लिम प्रभाव मिलता है, क्योंकि हिमाचल जम्मू कश्मीर के ठीक ऊपर, हिमालय की पहाड़ियों के ठीक ऊपर, जब मैं आपको इतिहास भाग, हमारी पर पोशाकों का इतिहास समझा रही थी पिछली कक्षाओं में, तो मैंने आपको बताया था कि हमारे जो इतिहास बताता है कि मुग़ल प्रभाव पड़ा, तो वो मुग़ल प्रभाव कहाँ से पड़ा? जहाँ हमारे ठीक हिमालय के ऊपर हमारे जितने भी अरेबियन कंट्रीज़ हैं, जितना भी हमारे वहाँ से मुग़ल प्रभाव आया था, और इसीलिए हिमालय की पहाड़ों के थ्रू पठान और बाबर, हुमायूं, अकबर ये सब वहीं से निकले थे, और इसीलिए अभी भी वहाँ पे पोशाकों में अधिकतर मुस्लिम प्रभाव मिलता है। और ठीक जम्मू कश्मीर के नीचे Punjab है, इसीलिए कुछ वहाँ पे Punjab राज्य का भी प्रभाव है। महिला परिधान और पुरुष परिधान दोनों में एक अंतर है कि Punjab में सलवार कमीज़ पहना जाता है, यहाँ भी सलवार कमीज़ है, लेकिन यहाँ की जो कमीज़ है वो ढीला ढाला वस्त्र है जिसे फिरन कहा जाता है। इसकी लंबाई जांघ तक लंबी होती है, शरीर के ऊपर और आस्तीन पर भी लटका हुआ ढीला रहता है। फिरन के नीचे एक स्लीवलेस जैकेट भी पहनी जाती है। निचला कपड़ा बहुत ढीला होता है और उसकी लंबाई या तो पैर के अंत तक या पैर को ढकने वाली हो सकती, ढकने जैसी, ढकने की होती है और इसे सलवार भी कहा जाता है। दुपट्टा जो ओढ़नी के समान होता है, सिर के ऊपर पहना जाता है और इसे माल, बालों के मध्य में बांधा जाता है। कभी-कभी इसे सामने लाया, लाकर और इसमें बहुत सुंदर डिज़ाइन काढ़ी जाती है और सिर के ऊपर बीच में इसको टिकाने के लिए एक बड़ा सा आ, सिर पे टीका पहना जाता है और कान में दो लंबे लंबे इयररिंग्स पहने जाते हैं। और ये सभी चीज़ें जो वहाँ की जो ज्वेलरी है या वहाँ का जो आभूषण है वो चांदी या गिलिट का बना हुआ होता है। वहाँ पे सोने का आ, सोने का प्रचलन कम है, सोने के आभूषणों का। आभूषणों का उपयोग अधिक होता है, ये मैं आपको बता ही चुकी हूँ। और माथे को ढकने के लिए इनका एक विशेष प्रकार का आभूषण है जिन पे हम सिंपल लैंग्वेज में टीका कहा जाता है।
अब कुछ महिलाएँ वहाँ पे चूड़ियाँ भी इस्तेमाल करती हैं और वहाँ पर जब सर्दियाँ पड़ती हैं, आपने देखा होगा जम्मू कश्मीर अपनी भौगोलिक परिस्थितियों में ठंडा प्रदेश है और वहाँ ज़्यादातर ठंड पड़ती है। तो ये जो फिरन होती है, ये भी ऊनी होती है और इसको महीन ऊन, महीन से जितना अच्छा महँगा फिरन होगा, जितनी बारीक फिरन होती है, जितनी बारीक ऊन होगी और वो ऊन आपको मैंने फ़र्स्ट ईयर में भी हमने पढ़ा था, सबसे बारीक ऊन जो मिलती है वहाँ पे अंगोरा बकरी की होती है और उससे इन फिरन, इन ऊन बुनाई की जाती है, वीविंग की जाती है और फिरन नामक कपड़ा, ये कपड़ा बना जाता है और जिससे जो कुर्ता बनता है उसे बोलते हैं फिरन। इसमें कशीदाकारी की जाती है सुंदर सुंदर जितने भी शॉल्स हैं या दुपट्टे हैं या फिरन हैं, महिलाओं के पहने जाने वाले जितने भी वस्त्र हैं, इन्हें कशीदा से काढ़ा जाता है। और कशीदा अपने हमने फ़र्स्ट ईयर में पढ़ा था, जम्मू कश्मीर का कशीदा एक बहुत फेमस कढ़ाई है जो पुरुषों द्वारा की जाती है। पुरुष जो परिधान पहनते हैं उसे काफ्तान कहते हैं, ये भी ढीला ढाला होता है। ऊपरी वस्त्र और नीचे नीचे से पूरी तरह अंदर सलवार पहनी जाती है, लेकिन ढीला ढाला जो काफ्तान है ये कुर्ता है और इसका जो नीचे का हिस्सा है वो नुकीला होने की बजाय एक चौकोर आयताकार होता है। पुरुष जो आम पुरुष होते हैं जो आ, समाज में रहते हैं, इन्हें आप देखेंगे ये पठानी सूट भी बहुत प्रचलित है वहाँ पे, ये आप देख रहे हैं क्योंकि पठान आए थे, आपको ध्यान हो मैंने इतिहास जब समझा रही थी तब मैं बता रही थी कि जो हिमालय की पहाड़ियों को क्रॉस करके सबसे पहले हमारे आर्यंस के बाद आए थे वो आए थे पठान। तो ये पठानी शैली का आ, की आज भी पुरुषों द्वारा पसंद की जाती है। महिलाओं के आप ये देख रहे हैं फिरन और पुरुष पहनते हैं पठान, नीचे की तरफ दोनों ही सलवार पहनते हैं। या आप महिलाओं को नृत्य करता हुआ करते हुए चित्र देख रहे हैं, इसमें महिलाओं ने सिर पे स्कार्फ पहना हुआ है और ऊपर इन्होंने फुरन फिरन पहना हुआ है। ये देखिए इनकी पारम एक और चित्र के द्वारा मैं आपको समझाना चाहूँगी। ये है पारंपरिक फिरन के ऊपर पहना हुआ स्कार्फ और सिर पर ढका हुआ ये सुंदर आभूषणों से इन्होंने अपने आप को ढक रखा है। हाथ में इन्होंने लाल रंग की चूड़ियाँ पहन रखी हैं और गले में एक बड़ा सा चांदी का हार है। मैं ये आप एक पुरुष की चित्र भी देख रहे हैं बच्चे के साथ, इसमें दोनों ने ही काफ्तान पहने हुए हैं और सर्दियों में ये एक टोपी भी ऊनी टोपी पहनते हैं। पैरों में ये ऊनी जूते पहनते हैं क्योंकि बहुत ठंड पड़ती है और बर्फ़ पड़ती है। अक्सर बर्फ़ पड़ने के टाइम और ठंड के टाइम यहाँ पर इस काफ्तान और इस फिरन के अंदर ये बेल्ट द्वारा एक अंगीठी होती है छोटी सी, जो कमर पर बांध ली जाती है और इस अंगीठी से हर इसमें छोटे छोटे कोयले डले हुए होते हैं जो अंगीठी इनको गरम गर्माहट प्रदान करती जाती करती है और इससे ये आराम इनको मिलता है।
अगला जो हमारा प्रदेश है, ठीक हिमालय में ही जुड़ा हुआ है, जम्मू कश्मीर के साथ साथ Himachal Pradesh. या यह भी एक रंग बिरंगा प्रदेश है और Himachal Pradesh की में अलग अलग समुदाय हैं, लेकिन इनका प्रमुख समुदाय जो वहाँ पे बहुत हावी है, वो है डोमिनेट करता है, वो है दादरी। Himachal Pradesh एक और राज्य है जो बर्फ़ और पहाड़ों से घिरा हुआ है। यहाँ का जो सार्वभौमिक पोशाक, यानी सार्वभौमिक मीन्स जो सब सबके द्वारा पसंद किया जाता है, उसे कहा जाता है चोल। यह एक गाउन जैसा होता है, लंबा जो लंबा होता है, आस्तीन तक, टखनों तक इसकी लंबाई होती है और इसको ये इस मोटी ऊनी सामग्री से चोल बना हुआ होता है। आमतौर पे अंतःवस्त्र का प्रयोग नहीं किया जाता। हिमाचल के कुछ भागों में फिरन और सलवार भी पहनी जाती है, लेकिन ज़्यादातर इसे पुरुष जो पहनते हैं वो अंडाकार टोपी के साथ पहनते हैं। आप देखिए ये और बेल्ट कमर पे क्या बांध लेते हैं, एक बेल्ट। ये Himachal Pradesh का पारंपरिक नृत्य है जो आप पहले चित्र में देख रहे हैं। इस पारंपरिक नृत्य में महिला और पुरुष दोनों ही चोल पहने हुए हैं। सिर पे बिल्कुल जैसे जम्मू कश्मीर में स्कार्फ था वैसे ही स्कार्फ है। और हिमाचल में हिमालय की पहाड़ियों में महिलाएं ही महिलाएं ज़्यादातर फूल और बागानों से आ, की खेती में जुटी हुई होती हैं। इसीलिए आप देखेंगे दोनों की पोशाकों में एक ख़ास बात थी, पीछे पीठ पर इनके एक जू इस नेट की बांस की टोकरी बंधी हुई है, क्योंकि पहाड़ों पे चढ़ने और उतरने के लिए और बागानों से फल फूल फलों की खेती बहुत ज़्यादा होती है। सेब Himachal Pradesh का प्रमुख जो फल है वो है सेब। और ऐसे ही आपने देखा होगा चिनार के पेड़ों से ढका हुआ रहता है जम्मू कश्मीर। और जम्मू कश्मीर में भी एक ख़ास बात थी कि वहाँ पे जो सबसे ज़्यादा खेती होती है वो होती है केसर की। तो यहाँ पे दोनों ही जगह पे महिलाएं इन सब खेती के कामों को करती हैं और पुरुष वहाँ पे कसीदा कढ़ाई को करते हैं जम्मू कश्मीर में। और ऐसे ही Himachal Pradesh में भी आप देख रहे हैं दोनों ने चोल पहन रखी है। और ये जो आप डिज़ाइन देख रहे हैं ये भी कढ़ाई द्वारा नहीं किया गया हिमाचल में, यहाँ पर ये वीविंग से ही डिज़ाइन दिया जाता है, ये बुनाई के दौरान होता है और कमर पर एक बेल्ट बांधी जाती है। ठीक Himachal Pradesh के बाद आता है Punjab. Punjab आप जानते हैं हमारे हमारे देश का सबसे बड़ा कृषि उत्पादन क्षेत्र है। यह कृषि से जुड़ा हुआ है। ये यहाँ की पोशाक भारतीय भारत की मूल पोशाकों में से एक है। यहाँ पुरुष और महिला दोनों ही खेती में जुटे हुए रहते हैं और यहाँ की जो कढ़ाई है जिसे दुपट्टे में काढ़ा जाता है, और इसीलिए आपने देखा होगा, आप अपने काफ़ी मूवीज़ देखी होंगी, आपने सीरियल्स देखे होंगे टीवी पे, और आपने देखा होगा Punjab को दर्शाते हैं। Punjab की एक एक रहन सहन ऐसा है, वहाँ खेतों के बीच में घर बना हुआ होता है और चारों तरफ खेत किस चीज़ के होते हैं, फल, सब्जी, ज़्यादातर सब्जियाँ और गेहूं की खेती वहाँ पे होती है, सब्जी जैसे। और इसीलिए जो कढ़ाई पर महिलाएं वहाँ पर करती हैं वो कढ़ाई उनकी नाम भी बाग बा, जो दुपट्टा है उसे क्या कहा जाता है? बाग। करेला बाग, नीम बाग, चना बाग, मेथी बाग, आपने मिर्ची बाग आपने देखा होगा, मैंने फर्स्ट ईयर में आपको पढ़ाया था। दुपट्टे का नाम भी बाग से दिया जाता है। और यहाँ की महिलाओं को सिर पर दुपट्टा ओढ़ना ज़रूरी होता है। सलवार और कमीज़ पहनती हैं महिलाएँ। महिलाएँ ढीला कमीज़ आपने देखा है, ढीला ढाला कुर्ता होता है जो तंग फिट का होता है, फिटिंग वाला होता है। Himachal Pradesh में आप चोल देख रहे थे, ढीला होता है, लेकिन यहाँ पर Punjab में जो महिलाएं पहनती हैं वो फिटिंग वाले कपड़ों को पसंद करती हैं। और महिला और पुरुष दोनों ही बहुत जब भी खेती का इनका सबसे बैसाखी सबसे बड़ा त्यौहार है, और जब खेती गेहूं की फसल कटती है तब महिलाएं वहाँ पर गिद्दा गाती हैं, गिद्दा पाती हैं और पुरुष करते हैं भांगड़ा। महिलाओं को आपने, मैंने आपको फर्स्ट ईयर में भी काफ़ी बताया था, वहाँ की परिपक्व महिलाएं और लड़कियाँ, जो लड़कियाँ बड़ी लड़कियाँ होती हैं उनका पुरुषों के सामने दुपट्टा ढकना बहुत ज़रूरी होता है। और दुल्हन की पोशाक में लाल रंग के गोल्डन धागे से रिच वर्क किया जाता है। जब एक कन्या जन्म लेती है Punjab में तो उसकी नानी और माँ पैदा होते ही उसके लिए एक दुपट्टा यानी ओढ़ना जिसे बाग कहा जाता है, कढ़ाई करना चालू कर देती हैं। और जब लड़की विवाह के समय उसे उसके सिर पर वह बाग यानी कढ़ाई किया हुआ ओढ़ना ओढ़ाया जाता है। और कश्मीर का जो की कढ़ाई है वो, सॉरी Punjab की जो कढ़ाई है वो पूरे देश में विश्वविख्यात, वह पूरे विश्व में बहुत विख्यात है और बहुत शौक़ से पहनी जाती है। पुरुष लंबी कमीज़ पहनते हैं और कुर्ता, जिसे कुर्ता कहा जाता है, नीचे वो जब आ, आ, घर में रहते हैं तो वह नीचे धोती भी धारण करते हैं। पुरुष और महिला दोनों ही नीचे पैरों में जूतियाँ पहनते हैं और पुरुष अक्सर सिर पर, एक जो खास बात है Punjab की, क्योंकि Punjab में सिख समुदाय ज़्यादा रहता है और सिख सिर पर हमेशा पगड़ी और आप देखेंगे यहाँ पर चित्र में कमर पे कटार होती है उनके। इनकी जो पगड़ी होती है वे बहुत बहुत लंबी चौड़ी पगड़ी होती है, काफ़ी लंबी होती है और इसको कई सारे फोल्ड्स और प्लीट्स के सामने बा के साथ बांध के और सिर पर इनके सामने बीच में एडजस्ट किया जाता है। पगड़ी एक सिख सरदार की सर जिसे समुदाय की एक शान समझी जाती है और जब शादी विवाह का अवसर अवसर पर ये पुरुष अक्सर अचकन यानी इनका इसका Punjab में प्रभाव किसका मिलता है, कुछ नीचे उत्तर प्रदेश का, और ये शेरवानी या चूड़ीदार का भी को भी धारण करते हैं, लेकिन ज़्यादातर प्रचलित कुर्ता सलवार और महिला भी कुर्ता सलवार फिटिंग वाला और सिर पर ओढ़ना। ये थी Punjab की महिला और पुरुष की पोशाक। अगले क्लास में हम हरियाणा से कंटिन्यू करेंगे।